नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने वाला हूं जो कि यहाँ पे धमाकेदार stock split अनाउंस करने वाला है। ये स्टॉक काफी ज्यादा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है बिकॉज इस स्टॉक ने पास्ट वन ईयर के अंदर अप्रॉक्सीमेटली 900% तक के रिटर्न्स दिखाए हैं। इस आज की इस वीडियो के अंदर इस स्टॉक के काफी ज्यादा डिटेल्स के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। बात करेंगे इस स्टॉक के fundamentals, financials, share holding patterns and other चीजों के बारे में। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है एंड इस वीडियो को आप एंड तक देखना, कहीं भी स्किप मत करना बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं भी स्किप कर दोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिस कर सकते हो, जो कि मैं पर्सनली नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। आप इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं कौन सा है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक जो कि यहाँ पे stock split अनाउंस करने जा रहा है। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तो सबसे पहले बात करें इसके पास्ट रिटर्न्स की, तो वन डे के अंदर ये 2.19% अप था। एंड अगर हम बात करें यहाँ पे पास्ट ईयर की, तो पूरे एक साल के अंदर इस स्टॉक ने हमें 853.56 परसेंटेज के रिटर्न्स दिखाए हैं, जो कि काफी ज्यादा हाई रिटर्न्स है, जो कि हम एक नॉर्मल कंपनी से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते बिकॉज इस कंपनी ने काफी अच्छे रिटर्न्स दिखाए हैं। बात करें इसके स्टॉक प्राइस की, तो करंटली जो स्टॉक ट्रेड हो रहा है वो हो रहा है 263.85 रुपीज पे। बात करते हैं इस कंपनी की परफॉर्मेंस की, तो 52 वीक लो है जो इस स्टॉक का वो है 170.05 रुपीस का एंड जो 52 वीक हाई है वो है 269.50 रुपीस का। तो स्टॉक का करंट प्राइस करंटली 52 वीक हाई की तरफ है, जो कि इंडिकेट करता है कि स्टॉक के अंदर अभी काफी तेजी है एंड काफी अच्छी अपवर्ड मूवमेंट चल रही है। अब बात करते हैं स्टॉक के फंडामेंटल्स की, तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो इस कंपनी की जो मार्केट कैप है वो है यहाँ पे 353 करोड़ की, जो कि इसे एक स्मॉल कैप कंपनी बनाता है। एंड स्मॉल कैप कंपनी के अगर फंडामेंटल्स और फाइनेंशियल स्ट्रांग हो तो काफी जल्दी मिड कैप एंड फिर लार्ज कैप में तब्दील हो जाती है। बात करें अब इसकी पीई रेशियो की, तो पीई रेशियो अक्सर 30 के नीचे अच्छा माना जाता है एंड जीरो के जितना पास हो उतना अच्छा माना जाता है। इस कंपनी का पीई रेशियो 34.98 है, तो पीई रेशियो एवरेज है, सही है, ज़्यादा अच्छा है या बुरा नहीं है। बात करें पीबी रेशियो की, तो 13.94 का है। इंडस्ट्री पी यहाँ पे 30.93 का है। डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो 1 के नीचे अच्छा माना जाता है एंड जीरो के जितना पास हो उतना अच्छा माना जाता है। बट यहाँ पे जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो नेगेटिव में है, नेगेटिव 0.11 में है। तो नेगेटिव का डेट टू इक्विटी रेशियो का मतलब ये हो गया कि कंपनी के एसेट से ज़्यादा यहाँ पे लाइबिलिटीज़ है, जो कि एक इसे रिस्की इन्वेस्टमेंट्स बना देता है। बट हाँ, कंपनी ये डेट टू इक्विटी रेशियो को मेंटेन कर लेगी लॉन्ग टर्म के हिसाब से। बात करें आरओई की, रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो वो है 49.88% की, जो कि काफ़ी अच्छी है बिकॉज एवरेजली हमें 15% के अराउंड देखने को मिलती है, बट आरओई यहाँ पे 49.88% की है। ईपीएस की बात करें तो 7.40 का, यहाँ पे डिविडेंड यील्ड नहीं देती है कंपनी, डिविडेंड प्रोवाइड नहीं करती है, इसलिए डिविडेंड यील्ड यहाँ पे नहीं है। बुक वैल्यू की बात करें तो 18.56 रुपीज़ की यहाँ पे बुक वैल्यू एंड जो फेस वैल्यू है स्टॉक की वो 10 रुपीज़ की है।
अब नज़र मार लेते हैं इस कंपनी की फाइनेंशियल डेटा के ऊपर एंड बात करते हैं सबसे पहले रेवेन्यू की। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो 2018 के अंदर जो रेवेन्यू था वो 123 करोड़ का था। वहीं 2019 में बढ़ के हो गया 212 करोड़ का 2020 में बढ़ के हो गया 484 करोड़ 2021 में बढ़ के हो गया था 619 करोड़ एंड 2022 करंट ईयर के अंदर जो रेवेन्यू था वो था 823 करोड़ का। तो रेवेन्यू अगर आप पास्ट फाइव ईयर से कंपेयर करेंगे तो हर साल बढ़ता आ रहा है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा अच्छे फाइनेंशियल्स की निशानी है। तो रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। बात करें प्रॉफिट की तो प्रॉफिट 2018 में वन सीआर का था 2019 में 0.46 सीआर का था 2020 में 0.35 करोड़ का था 2021 के अंदर 4 करोड़ का था एंड 2022 करंट ईयर के अंदर 15 करोड़ का है। तो प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे हमें 2018 से लेकर 2020 तक कम होता हुआ दिखा, बट अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो प्रॉफिट भी यहाँ पे इंक्रीज होता आ रहा है टाइम टू टाइम। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस कंपनी की नेटवर्थ की। तो 2018 से लेकर 2022 तक की नेटवर्थ देखें तो 2018 के अंदर जो नेटवर्थ थी कंपनी की वो 4 करोड़ की थी। 2019 में यहाँ पे नेटवर्थ हो गई थी 18 करोड़ की, 2020 के अंदर भी 18 करोड़ थी, 2021 में बढ़ के हो गई थी 22 करोड़ एंड करंटली 2022 के अंदर में 36 करोड़ पे है। तो नेटवर्थ भी यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ती आ रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ओवरऑल फाइनेंशियल्स की बात करें तो प्रॉफिट, रेवेन्यू और नेटवर्थ तीनों ही काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो हो रहे हैं, जो कि एक अच्छे फाइनेंशियल्स की निशानी है। अब बात करते हैं हम शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। मार्च 2021 का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, उसके बाद जून 2022 का देखेंगे एंड इन्हें कंपेयर करेंगे कि शेयर होल्डिंग पैटर्न में क्या डिफरेंस हमें देखने को मिलता है। मार्च 2021 की बात करें तो प्रमोटर्स के पास यहाँ पे 73.26% का स्टेक था, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास यहाँ पे 26.74% एंड बाकी other domestic institution, foreign institution, mutual fund houses के पास 0% का स्टेक था। अब इसे कंपेयर करते हैं हम जून 2022 से, तो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग हो गई वो घट के हो गई थी 72.37%, रिटेल इन्वेस्टर्स की यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 10% घट के हो गई थी 17.61% एंड वहीं पे बात करें तो रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग्स को परचेज किया था फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने एंड फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की होल्डिंग जीरो से लेके डायरेक्ट हो चुकी है 10.02, जो कि काफ़ी अच्छी बात है बिकॉज फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा मेजॉरिटी हमें वो दिखा देती है कि कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। अगर फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बढ़ रही हो तो कंपनी का मतलब, इसका मतलब ये होता है कि कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी एंड आगे फ्यूचर काफ़ी अच्छा हो सकता है कंपनी का। तो यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशन की इन्वेस्टमेंट जीरो से सीधा 10.02% पे आई है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली हमें कंपनी का फ्यूचर अच्छा देखने को मिल रहा है एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। Other domestic institution and mutual fund houses के पास यहाँ पे अभी भी जीरो परसेंट ही है। अब बात करते हैं कंपनी के नाम की, तो कंपनी का नाम है यहाँ पे एक्सीता कॉटन लिमिटेड। कंपनी का जो बॉम्बे कोड है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे वो है five four two two eight five। And अब बात करते हैं ऑफिशियल लेटर की जो कंपनी ने यहाँ पे रिलीज किया है पब्लिक के लिए, तो यहाँ पे आप ऑफिशियल लेटर को देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर में।
जिसके अंदर हमें साफ साफ देखने को मिल जाता है कि ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को यहाँ पे बोर्ड मीटिंग होने जा रही है। जो बोर्ड मीटिंग का पर्पस होने वाला है वो क्वार्टरली रिजल्ट्स एंड साथ ही साथ में stock split का होने वाला है। तो कंपनी फंडामेंटली फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। अगर यहाँ पे stock split को लेकर कोई भी पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आई तो डेफिनेटली स्टॉक के अंदर हमें एक अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा। एंड अभी के लिए आप इस स्टॉक को परचेस कर सकते हो अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो अपने कैपिटल के ऊपर में, तो ये स्टॉक एक अच्छी इन्वेस्टमेंट आपके लिए हो सकता है। अगर आपको अभी लेटर पढ़ना है तो इसका पूरा लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से ओपन करके इसे पढ़ सकते हैं। बाकी अगर अब आपको ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, because Finomedia के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो में, टिल then bye.